यह हमारा स्वभाग्य है कि आज मालो भूमी पर संगीत मार्टन पद्म विबूशन और संगीत की सांगेतिक विरासत के इंदुस्तान के सबसे बड़े हस्ताक्षर पंडी जसराज जी हमारे साथ हैं पंडी जी इंदौर की धरती पर अमिर खांसाब की धरती पर लता मंगेशकर जी की धरती पर कुमार गंदर जी की धरती पर आपका स्वागत है अभी नंदन है आप से पहला सवाल पंडी जी यह है कि शुरुवाती जो दिन थे आपकी गायकी से हिंदुस्तान नी पूरी दु करना चाहेंगे आपके सब जय हो माराज मैं मेवाती घराने में पायदाई हुआ हूँ मेरे ग्रेट ग्रेंड फादर भी गाते थे और मेरे उस्ताद का नाम जो हम जिन से घराना शुरू होता है उस्ताद घगे नजीर खांसाब पहले वो जोदपूर स्टेट की मुजिशन थ फिर बाद में भौपाल के स्टेट मुशन रहे यहाई पे उनका स्वरगवास हुआ भौपाल में तो वो भी इस मद्यपरदेश की भूमी में भूमी पे रहे अब और आप ने तो बता दिया कि इतने बड़े-बड़े उस्ताद और पंडित लोगों का जनम और उनका सारी क जैसे कुमार गंदर जी का शाज जनम तो नहीं वा वो तो कहीं कोंकन में पैदा हुए थे हैं वो यहाँ आके देवास में बज़े उनसे बड़ी अच्छी तरीके से परिचित था उन्हों ने ही मुझे 1964 में यहाँ पर एक अभीनो समाच अभीनो कला समाच वो उसकी एक म्य मुजिक फेस्टिवल था उसमें मुझे बुलाया था और बस उस दिन के कलाकार थे मैं मुझे से शुरुआत हुई मेरे बाद शांतापरसाद जी ने तौला बजाया उसके बाद मैं खुद पंडित कुमार जी ने गाया और एक और आइटम था उसके बाद में उस्ताद अम गायकी कि चुकिए आप इंदौर को इतनी शिद्दत से याद करते हैं इंदौर की धर्ती पर हम इसक्रट बैटे हैं और अमिर खान साब कि कुमार गंदर साब की गायकी से यहां के भी गायक बहुत रिलेट करते हैं बहुत जुड़ाव है तो कोई ऐसी आपकी याद होगी उसकी गायकी की जो आप साजा करना चाहेंगे नहीं देखिए एक कलकते की मैं तो कलकता रहता था पहले कलकते में अमीर खान साब खड़े हुए थे और कलकते के कालिदा सन्याल वो भी बड़े अच्छे गायक थे उन्होंने का खान साब ये हमारे यांका किसी इन किसी कलाकार के दिल में किसी कलाकार की मूरत होती है तो इसमें कोई बहुत बड़ी बात इसमें मैं अपने आपको बड़ा समय समझता है Smoothie का आज है कल दूसरे की आजाएगी आपको क्या लगता है इस वक्त शास् collaborations हंगीत हंदुस्तान में कि बहुत अच्छे स्थान पे मैंने का कि स्वरनीम यूग चल रहा है इसको आप डिनाई नहीं कर सकते और ये चीज़ आप लोग छोड़ दीजिएगा कि संगीत के दिन ठीक नहीं है वो उचाई उचाई की बात नहीं वो ऐसा था कि उस जमाने में 14-50 घंटे लोग रियाज करके आते थे तो उनकी तान उनका ये मगर स्वर का जो लगाव है वो आज भी वही है कल भी वही होगा और ये मतलब जिसको कहते हैं न कि अमर गाना है आपने लेकिन इसमें बहुत महत्पूर्ण बात कह दी कि पहले 14-20 घंटे के रियाज का धहरे भी था और उस्ताद के साथ उसको सीखने की आपके एक सोशिष भी है अज का और पुराना मैं हिसाब बता देता हूं उस जमाने का गाना जो था ना उतंग था एकदम शिखर एवरेस्ट मौंट एवरेस्ट जैसा लोग गाना गाते थे इमालगी उचाई थी आज समूद्र के जैसा है आप किसको उचा नीचा कहेंगे ये बतागी लेकिन ये बात जरूर आती है कि शास्तिरी संगीत पहले भी ज्यादातर राजदर्बारों में प्रश्रे पाता था और आज इलिट क्लास तक बहुत हद तक सीमित है नहीं नहीं इलिट क्लास तक सीमित नहीं है ऐसे लोग जिनका पैसा है और अपने कुछ शौक से जोड़ने के खातिर कुछ महफिलों में वो शास्तिरी संगीत के शुरूता बनते हैं कुछ लोग हैं जो जुड़े हैं ने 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 लेकिन फिर भी मासेस तक नहीं पहुँच पाया एक ब हले ही वो इलिट लोगों में बैठने के लिए चले आएं आते तो हैं आने दीजिए और एक बात मैं आपको बताओं कि एक बार कोई अच्छे शास्तिरी संगीत के गाया के अवादक के इसमें आ जाए वो फिर से मुड़कर ऐसा नहीं कहेगा कि मेरी गलती हुई मैं नहीं ज़रूर आएगा फिर से संगीत की मुचाई से बात थोई थी अपनी जी और उसमें एक जिक्र है आपके गायन का 96 का बनारस का क्या आप गाया रहे थे और कोई हिरन वहाँ पर और ये कहा जाता है कि पुराना 87 की और वो मैं बनारस में गाया रहता है ये शंकट मोचन अनुवान मंदिर जहां पर दस बारा आदमी हजार की मैफिल होती है लोग राद भर बैठे रहते हैं शाम आठ बज़े से लेके सुबा साथ बज़े जब तक प्रोग्राम चलता है बैठे रहते हैं और हम सुबा समझी है क्या समझी है कि करीब उस ताइम पर पांच साड़े पांच-छेजार आदमी बैठा वा था सामने उन में आके एक किरन खड़ा हो गया और तोड़ी ही गा रहा था ये भी बड़ी बाद तोड़ी से ही उसका जिक्र भी है कि तानसें साब जब गा रहे तो तो तोड आया कैसे आया मगर बात ये जरूर है कि मैं तोड़ी गा रहा था रहो ही रणा गया कर रही होती है तो बंद खरवाद देटी ये सू संसकार की बात है ये आपके घर का संसकार है जो आपने उनको प्रदान किया बच्चों आपने कई जगे कहा है कि मैं अपने सुरों में सुर में अलाप में ईश्वर को खोशता हूं कई जगे कहा भी गया है कि संगीत जो है इश्वर से जोड़ता है तेरेपी के रूप में भी बहुत इस्तिमाल किया जाता है किसी ने मुझे आज दिन में किस्सा सुनाया जब मैं सुन रहा था आपके कुछ भजन और कह रहा था कि पंडीजी से मिलने जा रहा था तो ने का कि संगीत में तो यसा था कि पहले पखावज के उपर आटा लगा के उसको बजाते थे और उससे जो खिरा हुवा आटा है उससे टीबी का इलाज होता था है ना देखिए मैं जब गाता हूं कोई कोई बंदीश गा रहा हूं समझ लिए किसी क्रिश्ण जी के बारे में ज्यादा तर क्रिश्ण जी के बारे में गाता हूं वह बंदीश को मैं पेश कर रहा हूं तो मुझे वह 70 mm का जैसा पीक्चर का जो है वह शुरू हो जाता है सा यह तो पता नहीं है he मगर वह 70 mm in सच में दीख जाते हैं मगर यह बहुत बार नहीं होता है यह rarely होता है और जो होता है वो अधुझ अनुभव होता है वो तो अध्भुत होता है एक बहुत बार गला रूंद जाता है अगर कुछ नहीं दिखहा और आपने गाना गाया कोई अच्छा स्वर लग गया एक ही स्वर से बहुत कुछ दिखता है और वहां गलाबंद हो जाता है दो सवाल वारे हैं एक तो यह कि आपकी शुमत जीजी का बहुत जिक्र आया जादर के सादर दुर्गा जीन अपनी माँ को याद किया का कि उन्होंने बताया पिता क्या है एक जिक्र मैंने कहीं पड़ा था कि आपने कोई संगीत के आपकी सभाति बंदिज गई फिर मंच के पीछ आके आके उन्होंने तारीफ की और वहां से ये सिलसला आगे बढ़ा और आप दुनों की उम्र भी उस वक्त कोई बहुत जादा है वो सिलसले तो देखिए हर एक की जिन्दगी में कुछ निकुछ आता है कोई कभी होता है इस पड़ाओ पे उसको याद करना हम लोगों के लिए दिल्चस हो बस तो अपने किसे को याद कर लो उसको इदर उदर गुमा फिरा के वैसे ही सब आपका किस्सा हम थोला सा क्या बात हुई थी उसको कि ये डॉक्मेंटेशन भी है बात बात तो हमें याद नहीं मगर कुछ तो जरूर उननों ने तारिफ की हमारे गाने के बस वहाँ से सिलसला शुरूर हो गया वहाँ से सिलसला शुरूर हुआ या नहीं हुआ ये तो पता नहीं पर हुआ तो हुआ तो से कुछ-कुछ हुआ वो हमारे दो भतीजे हैं ललित जतीन सगे मेरे बड़े भाई साब के बेटे हैं पंडित प्रताप नारण जी के तो उनका म्यूजिक है वाह कुछ-कुछ होता है वैसे ही कुछ-कुछ हुआ अब तब यह नहीं मानूँ था कि हमारे भतीजे करने वाले हैं मगर आप बहुत ज अब गाना शुरू किया रियाज शुरू किया तो उपर हाथ उठा के भगवान से का तो मुझे पच्चीस रुपया दे दे शास्त्रिय संगीत गा के मैं मेरे संसार को उसी में समेट कूंगा क्या बात मतलब आपने यह संकल्प कर रखा था कि मुझे फिल्म या कमर्शिल य जो साथ पकड़ के रखा और कई लोग जो उसमें मिशन करते हैं उससे आप दूर रहे थुम्री वगरे जो भगवान ने जैसा दूर रखा रखा और हमारे संकल्प को हमीं जो संकल्प किया उसको संकल्प पीती रहने दिया दुर्गा जी के पास आऊं जलसा के लिए उसके ज़्यादा नजर आता है वैसे राशिद के अलावा भी दो चार पांच दस हैं मगर वही नजर आता है सच बात यह कोई और दूसरे उबढ़ते हैं और इस नाते हमारा इन दौर से रिष्टा तो जुड़ा हुआ ही है हम बहुत बड़े भाग्यशाली हैं कि हम इन दौर से हमारा कुछ रिष्टा जुड़ा जो आ रहे हैं अभी शास्ती गाने में उनको क्या संदेश देना चाहेंगे देखिए मैं अपने आपको इतना बड़ा नहीं समझता हूं कि मैं उनको अड़्वाइस करूं या कुछ संदेशनों सच में बस माबापको बहुत ही उनकी सेवा करो उनको बहुत सनमानित करो उनके दिल को दुखाओं नहीं और गुरू को भी उसी इस्तान पर रखिए बस एक सवाल ख्याल में आया आप जगजीत सिंग के भी बड़े मुरीज इंदोर में उनकी सभाएं बहुत सुनी आपका उनका बहुत परिशे भी रहा साथ भी रहा आपने कहीं जिक्र किया था उनसे आपकी बातचीत और दोस्ती का उनकी पॉपुलर गजल जो है उनके माध् दिया उस इंसान ने और उस ताइम पर ऐसे कलाकार थे पाकिस्तान के मैदी हुसैन गुला मली तो आज भी विचा रहे हैं तो उनके बीच में से निकल जाना तो मुझे ऐसा लगता है को उस्ताद विलायत खांसाब पंडित रवी शंकर जी उसके बीच में से जैसे निखिल था नामता था गुना उनको जब भी जैसे भी सुनो ला जवाब लगता है पहली बार मुझे को किसी ने 80's में एक record सुनाई कि क्या क्या खिसकती जाए या क्या सरक्ती जाए रुक से नकाब आहिस था सारी रात वो record को मैं सुना सरक्ती जाए रुक से नकाब आहिस था हाँ जी बहुत popular गजल है उनकी बहुत ही ऐसा लग रहा था कि सच में ही इनसान जो गा रहा है तो जैसे मैंने काना कि मुझे ऐसे canvas पे वो दिखता है वैसे ही ऐसा लग रहा था कि आहिस्ता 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 नकाब सारग गई आपको लगता है कि जो गजल बहुत classic होती थी एक अलहदा अंदाज में होती थी उसको आम जन तक पहुँचाने में एक बड़ा युगदान ने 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 ये तो एक साही बात है कि किसी को मीडिया मिल गया बस वो पहुँच गया दुनिया तक हम अमीद करते हैं कि इंदोर शेहर को एक बार फिर बहुत बढ़िया उम्दा बंदिशें पंडिश जी की हमको सुनने को मिलेंगी इस काल में जो लोग हैं जिन्दा हैं और जिन लोगों ने साक्षात पंडिश जी को सुना है शायद उनको इश्वर की अराधना अलग से करने की जरूत नहीं है हम सब सभागे शाली है कि इस काल में पंडिश जी के गायन को रूबरू सुनने का हम सब को सभागे मला है हम एक बार फिर संगीत मार्टन पदमो विवशन पंडिश जसराज जी के बहुत आभारी है इस बातचीत के लिए और खास तोर पर उन सारे श्रोताओं की और से जिनको आपने इस संगीत से नवाजा है हम कामना करते हैं कि आपकी आवाज आपका यसुर हमारे साथ लगातार बना रहे है जै हो माराज जै हो करनीग जी आपके जै हो